ज्योतिष शास्त्र के अनुसार लड़कियों की शादी के लिए देवगुरु बृहस्पति का मजबूत होना बहुत जरूरी है। अगर कुंडली में गुरु ग्रह मजबूत हो तो लड़की की शादी जल्दी हो जाती है। वहीं गुरु ग्रह के कमजोर होने पर शादी में देरी होती है। इसके अलावा कुंडली में शुक्र ग्रह का भी ध्यान रखना चाहिए। अगर कुंडली में शुक्र ग्रह भी मजबूत हो तो शादी के योग बनते हैं। ज्योतिषियों की माने तो साल 2024 में चार राशियों के जातकों की शादी के प्रबल योग हैं। इन राशियों के जातकों की शादी इस साल हो सकती है। आइए इन चार भाग्यशाली राशियों के बारे में जानते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए साल 2024 शादी के लिए बहुत शुभ रहने वाला है। गुरु ग्रह की कृपा से इन जातकों की शादी इस साल हो सकती है। वृषभ राशि के जातकों के लिए भी साल 2024 शादी के लिए शुभ रहने वाला है। गुरु ग्रह की राशि परिवर्तन से इन जातकों के विवाह के योग बन रहे हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए भी साल 2024 शादी के लिए शुभ रहने वाला है। शुक्र ग्रह की कृपा से इन जातकों की शादी इस साल हो सकती है। मकर राशि के जातकों के लिए भी साल 2024 शादी के लिए शुभ रहने वाला है। गुरु ग्रह की कृपा से इन जातकों की शादी इस साल हो सकती है। साल 2024 में चार राशियों के जातकों के लिए शादी के योग बन रहे हैं। इन राशियों के जातकों को अगर शादी करना है तो उन्हें इस साल कुंडली मिलान करवाकर ही शादी का निर्णय लेना चाहिए। कुंडली मिलान करवाने से शादी के बाद किसी भी तरह की समस्या नहीं आती है।